तेज तेज चलने से बदन में 80 साल तक ढीलापन नहीं आता। सौंफ खाकर चलने से नजर कमजोर नहीं होती। इलायची दांत के नीचे दबाने से हिलते हुए दांत पत्थर जैसे मजबूत हो जाते हैं। जुबान के नीचे कलौंजी का दाना रखने से बढ़ता हुआ ब्लड प्रेशर नॉर्मल हो जाता है। सर में तिलों का तेल डालने से दिमाग की नसें खुल जाती हैं, दिमाग तेज होता है। पाँव की तली पर जैतून के तेल से मालिश करने से गुर्दे कभी फेल नहीं होते। सोने से पहले पैदल चलने से लकवा नहीं होता। खाना खाने के बाद चहलकदमी करने से मिर्गी की बीमारी नहीं होती। निहार मुंह पैदल चलने से दिल की नालियां बंद नहीं होती। सोने से पहले आंखों में सुरमा डालने से जिंदगी भर आंखों की रोशनी कम नहीं होती। कमर पर खरबूजे के छिलके की मालिश करने से कमर के मोहरे कभी हिलते नहीं। माथे पर नींबू काट कर मसलने से दिमाग तेज हो जाता है। अदरक वाला पानी पीने से पेशाब मोती की तरह साफ शफाफ हो जाता है। पाखाना काला आ जाए तो दो खीरे खा लो। भुने हुए चने खाने से हड्डियां ऊंट की हड्डियों जैसी मजबूत हो जाती हैं। कच्ची स्ट्रॉबेरी खाने से जिंदगी भर मोशन नहीं लगेंगे। अगर आपका सांस फूल जाता हो तो लसूड़े खाया करो। घुटनों में दर्द हो तो गेंदे के तेल से घुटनों की मालिश करो, दर्द जाता रहेगा। कमर में दर्द रहता है अर्के गुलाब से कमर की मालिश करो। जबड़े में दर्द रहता है तो मलट्ठी खाया करो, दर्द दूर हो जाएगा। बाजू में दर्द रहता हो तो नीम के पत्तों के रस को बाजू पर मसलने से दर्द खत्म हो जाता है। खरबूजा खाने से हाई ब्लड प्रेशर नॉर्मल हो जाता है। चुकंदर खाने से लो ब्लड प्रेशर नॉर्मल हो जाता है। बदन पर खारिश रहती हो तो एलोवेरा काट कर खारिश वाली जगह पर लगाने से खारिश फौरी खत्म हो जाएगी। वजन कम होना शुरू हो जाए तो ज्यादा से ज्यादा केले खाओ, वजन दोबारा अपनी जगह पर आ जाएगा। वजन बढ़ना शुरू हो जाए तो हल्दी वाला नीम गर्म दूध पीना शुरू कर दो, वजन बढ़ना रुक जाएगा। मिट्टी के बर्तन में पानी पीने से बीमारियां नजदीक नहीं आती। पानी के साथ तखुम मलंगा खाने से जिंदगी भर फालिज नहीं होगा। पानी के साथ लौंग खाने से जिंदगी भर दमा नहीं होगा। जो इलायची वाला दूध पीता है तो समझ जाइए उसकी मौत किसी लाइलाज बीमारी की वजह से नहीं होगी। जो हल्दी वाला दूध पीता है उस पर सांप और बिच्छू का जहर असर नहीं करेगा। जिन लोगों को बादी, बवासीर, खांसी, दमा या गंठिया हो उनके लिए मेथी गिजा भी और दवा भी है। जिस घर में ज्यादा चूहे होते हैं वहां के अफराद में काला यरकान होने का अंदेशा होता है। जिसकी पलकें घनी हो वो ज़हीन तरीन होता है। जिसकी गर्दन मोटी हो वो अकल का थोड़ा होता है। काला लिबास पहनने से दिमाग कमजोर हो जाता है। जो खाना खाकर सो जाता है उस पर बुढ़ापा जल्दी आ जाता है। जो खाना खाकर हाथ दस्तरखान से साफ करेगा उसके रिस्क में कमी कर दी जाती है। जो बंदा ठंडा पानी ज़्यादा पीता है, उसकी मौत दिल के दौरे से ही होती है। मेथी दाना अदरक के साथ जोश देकर इस्तेमाल करने से कमर और जोड़ों के दर्द में आराम होता है। हम बिस्तरी से फरागत के बाद मियाँ और बीवी दोनों को चाहिए कि वो पेशाब कर ले, नहीं तो किसी लाइलाज बीमारी में मुब्तला होने का खदशा है। मुबाशरत के फ़ौरन बाद ठंडे पानी से ना धोएँ, ऐसे में बुखार होने का खदशा है। सफ़र पर जाने से पहले पुदीने की डंडी चबाने से मतली का मसला नहीं होता। दूध में शहद मिलाकर पीने से नज़र तेज हो जाती है। जिन लोगों को बवासीर का मसला हो, पुदीने का शरबत बनाकर पिया करें, बवासीर का मसला हल हो जाएगा। पुदीने के पत्ते चबाने से रात को बुरे ख्वाब नहीं आते। सूरजमुखी के तेल से आँखों के इर्द गिर्द मसाज करने से नज़र तेज हो जाती है। पानी पीने के फ़ौरन बाद लेटना नहीं चाहिए, इससे पानी गुर्दों में चला जाता है, जिसकी वजह से आपकी मौत भी वाकई हो सकती है। नहाने से पहले नाफ में कोई सा भी तेल लगाने से जिस्मानी बीमारियाँ दूर होती हैं और कभी खारिश का मसला भी नहीं होता है। कमर के नीचे दाने निकल आए तो समझ जाएँ आपको फालिज होने वाला है। सोने से पहले दाल खाने से सूंघने की हिस्स तेज हो जाती है। सोने से पहले आम का अचार खाने से मर्दाना ताकत बढ़ जाती है। फालसे का शरबत पीने से मैदा ठीक रहता है। पुदीने का पानी पीने से बदन की जिल्द निखरने लग जाती है। काम के दौरान अदरक चबाने से बदन की थकावट गायब हो जाएगी। दही खाने से पुरसकून नींद आती है। गेंदे के फूल को सूंघने से दिमाग तेज हो जाता है। शिमला मिर्च को खाने से बंद कान खुल जाते हैं। अंगूर का रस पीने से छाती में जमा बलगम साफ़ हो जाता है। काले अंगूर खाने से पेट की सफ़ाई हो जाती है। नाशपाती खाने से आपके अंदर कुव्वत आना शुरू हो जाएगी। चकोतरा खाने से बंद कब्ज फ़ौरन खुल जाती है। नीम गर्म पानी में लीमू और डिश वॉशिंग लिक्विड मिलाकर फर्नीचर की सफ़ाई करने से फर्नीचर चमक जाता है। फर्नीचर की चमक के लिए घरेलू पॉलिश, जैतून का तेल दो चम्मच, सफ़ेद सिरका दो चम्मच, इन दोनों चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करके यकजान कर लें। फिर उसे नरम कपड़े से फर्नीचर पर लगाएँ। लगाते ही आप उसके रिज़ल्ट देखेंगे। पुराने से पुराना फर्नीचर साफ़ सुथरा और नया लगेगा। दाग धब्बे भी साफ़ हो जाएँगे और चमक भी आ जाएगी। जहाँ जहाँ से फर्नीचर का रंग उतरा हुआ हो, वहाँ नेल पॉलिश, फर्नीचर के कलर जैसी नेल पॉलिश मारकर ये जूतों वाली पॉलिश लगाकर फर्नीचर का रंग दोबारा से कर सकते हैं। नमकीन चावल खाने से बेहतर है कि तुम गुड़ वाले चावल खाया करो, इससे ताकत मिलती है। कच्चा अमरूद खाने से हाजमा कभी खराब नहीं होता। कच्चा अनार खाने से खून कभी गाढ़ा नहीं होगा। जो बंदा रोज एक जामन खाता है तो उसके चेहरे की रंगत कभी पीली नहीं होगी। फालसा खाने से मैदा कभी गर्म नहीं होगा। जो बंदा फीका खरबूजा खाता है उसको ज़िंदगी में दिल की तकलीफ़ नहीं होती है। इमली खाने से मुँह में कभी छाले नहीं आते हैं। रोज एक सेब खाने से ज़िंदगी भर उसकी कमर के मोहरे कभी हिलेंगे नहीं। कच्चा नारियल खाने से ज़िंदगी में शुगर जैसी मोहलिक बीमारी का सामना नहीं करना पड़ेगा। शहतूत खाने से दमा की बीमारी नहीं होती। शलजम का सालन खाने से पेशाब में कभी रुकावट नहीं आएगी। गाजर खाने से दिल के वाल हमेशा खुले रहते हैं, कभी बंद नहीं होते। मूली खाने से जिगर कभी खून बनाना नहीं छोड़ता, सौ साल तक जिगर तंदुरुस्त रहता है। तली हुई अशिया का इस्तेमाल खतरनाक बीमारियों का बाइस बनता है। ज़्यादा फ्राई चीज़ों का इस्तेमाल मोटापा बढ़ाता है, शुगर लेवल बढ़ाता है। तली हुई चीज़ों का ज़्यादा इस्तेमाल जिल्द के लिए भी नुकसानदेह है। दाने कील मुहासे भर जाते हैं, दिल की सेहत के लिए भी खतरा है। शुगर के मरीज़ खाने के दौरान लंबा वक्फा ना दें, तीन की बजाय पाँच बार खाएँ। पाँच बार खाना खाने से जिस्म में ग्लूकोज की सतह बरकरार रहती है और अचानक से शुगर लो नहीं होती। जिसकी बात करते वक्त मुँह से थूक निकले तो समझ जाओ ऐसे बंदे दिमागी तौर पर ज़्यादा ज़हीन होते हैं। रात को सोने से पहले बहुत ज़्यादा पानी पीने से जोड़ों में दर्द का मसला हो जाता है। खीरा ज़्यादा खाने से बुढ़ापा जल्दी नहीं आता। फालिज का घरेलू इलाज, एक चम्मच शहद में दस कतरे कलौंजी का तेल अच्छी तरह मिक्स करें और मरीज़ को पिलाएँ। असर के वक्त तीन अदद केले इकट्ठे खाएँ। इंशाअल्लाह पाँच हफ्तों के मुसलसल इस्तेमाल से फालिज और लकवा का मरीज़ अपने पाँव पर खड़ा हो जाएगा इंशाअल्लाह। जो औरतें खुद को खूबसूरत बनाना चाहती हैं तो चेहरे पर दालचीनी को पीसकर शहद में मिलाकर लगाएँ। जो औरतें अपने जिस्म को खूबसूरत बनाना चाहती हैं तो फटकरी का मसाज करें। जो औरतें गर्दन की मैल उतारना चाहती हैं तो लीमू और मूली का रस मिलाकर गर्दन पर लगाएँ। जो औरतें आँखें खूबसूरत बनाना चाहती हैं तो शहद और सुरमा मिलाकर लगाएँ। जो औरतें होठों को मोटा करना चाहती हैं तो मक्खन में लौंग डालकर लगाएँ। जो औरतें मखसूस जगह को तंग करना चाहती हैं तो केले की छिलकी मखसूस जगह पर मसल लें। जो औरतें चेहरे की झुर्रियाँ गायब करना चाहती हैं तो दूध की मलाई और मक्खन मिलाकर लगाएँ।